तो यार इससे बिटर क्या हो सकता है? जिसका फैंस सालों से डिमांड कर रहे थे आखिर मार्वल ने उस डिमांड को कम्प्रीट करी दिया और उपर से हिडन डिटेल्स के बाद करें तिन्हों ने यहाँ नो वे होम का रेफरेंस भी दिया है तो हाँ ऐसे hidden details को miss नहीं करना चाते तो वीडियो इन तक जरूर देखना एंट टेंशन ना लो इसमें no way home को लेकर कोई भी spoiler नहीं है भाई जब आप वीडियो देख रहे होगे तब ही शायद मैं no way home देखने के लिए निकलूँगा 9.45am का शो है तो यह एपिसोड स्टार्ट होता है 2018 में जहां ब्लैक वीडियो की स्टोरी लाइन कम्प्लीट हुई थी और यलिना कुछ और ब्लैक वीडियो के साथ बचे वे वीडियो को antidote देने निकली थी अब यहाँ नोटिस करने लाइक है यलिना का जैकेट यह जो जैकेट है वो अविसली ब्लैक वीडियो के मूवी से अलग है सिंस उस मूवी में यलिना ने अपना जैकेट नताशा को दे दिया था नताशा ने वही जैकेट इंफिनिटी वार में पहना था तो हाँ यहाँ यलिना एक और वीडियो को antidote देने आती है और इसी मॉमेंट पे वकांडा में थैनो से स्नैप कर देता है और अनुशली मुझे ये मॉमेंट बहुत ही सही लगा 2018 में स्नैप होकर 2023 में ब्लिप से रिटन होने को इन्होंने बस 5 सेकंड में दिखा दिया इससे हमें ये आइडिया लग जाता है कि जो लोग स्नैप हुए थे उनको कैसा फील हुआ होगा वैसे एंड गेम के बाद से ही most of the MCU के प्रोजेक्ट में ब्लिप के मॉमेंट्स को दिखाया गया है यहाँ अगर याद रखने लाए कुछ पॉइंटर्स दू तो ये लिना भी स्नैप होकर डस्ट हुई थी और उसको नताशा के सैक्रिफाइस के बारे में पता नहीं था देन ब्लैक वीडो के मेन स्टोरी लाइन के बाद का ये पूरा सीक्वेंस था और इसी सीक्वेंस में पांच साल का जंप भी था विच मीन्स कि ये जो पोस्ट के डिट है वो 2023 के बाद का है तो हाँ यहाँ से टाइम लेन थोड़ा क्लियर हो जाता है वहीं दूसी तरफ केट वापस अपने घर आती है और इलिनार से बात करती है बेसिकली जो कुछ भी पिछले एपिसोड में हुआ था जहां क्लिंट ने उसे अपने से दूर रहने को बोला था उससे वो अपसेट है वैसे क्लिंट अन केट साथ में नहीं है फॉर दे स्टार्ट अफ दे एपिसोड ये दिखाने के लिए उन्होंने हौकाई की लोगों में माइनर चिंजिस किये हैं जहां पहले हर बार दो एरो हौकाई के लोगों में एक को हिट करते थे इस बार ऐसा नहीं हुआ और हाँ यहां अगर आप उसके रुंग में नोटिस करोगे यहां हौकाई का पोस्टर भी देख सकते हो विच अगेन कंफर्म्स कि वो हौकाई की कितनी बड़ी फैन है देन यह वाले शॉट में जहां माया और काजी बात कर रहे होते हैं यहां हम काजी के हाथ में एक स्कल का टैटू भी देख सकते हैं सेम इसी पॉजिशन पे क्लिंट के हाथ में भी टैटू था डिफरेंट टैटू था लेकिन सीम जगा पे सकल बना था तो हाँ इसका यह मतलब नहीं कि दोनों किसी वे में रिलेटेड है या दोनों एक साथ काम करते हैं बस यह एक इंट्रेस्टिंग चीज मैंने नोटिस की तो सोचा बता दूँ एक ऐसा ही और इंट्रेस्टिंग चीज शायद सबने नोटिस क्या होगा जब यह लीना एंट केट बात कर रहे होते हैं जिसका डिरेट कनेक्शन होता है नोवे होम से बेसिकली इस पूरे सीक्वेंस में यह लीना क्लियर कर देती है कि केट से उसकी कोई दुष्णनी नहीं है वो बस क्लिंट को मानना चाती है अविसली उसको लगता है कि हॉकई के वज़े से ही नताशा जिन्दा नहीं है यहाँ यह भी क्लियर होता है कि यह लीना हॉकई को हटा कर Captain America की शीड लगाई गई है तो हाँ जिस Statue of Liberty को यहां mention किया गया है उसका appearance no way home में होगा दूसरी और हम देखते हैं कि since Clint Kate को safe रखने के लिए उसको अपने साथ involved नहीं रखना चाहता तो वो ग्रिल्स के अपार्टमेंट में चला जाता है ग्रिल्स आपको याद ही होगा लारपर्स वाले सीन से वैसे fun fact कॉमिक्स में ग्रिल्स को काजी ने मार दिया था तो मेबी वैसा कुछ हमें इस सिरीज में भी मिले collateral damage वैसे ग्रिल्स यहां Kate औं क्लिंट के new costume को भी mention करता है जो कि मेबी हमें last episode में देखने को मिले और मेबी ये costume कॉमिक्स accurate हो जो कि आज तक Hawkeye की case में हमें देखने को नहीं मिला original Six of Ingers में यही ऐसा character है जो कि अपने कॉमिक्स के counterpart से बहुत जादा अलग है तेरे एक shot में ये भी दिखाया जाता है कि Jack को police arrest कर रही है Sloan Limited से money laundering के case में और जैसा मैं first episode से बोल रहा हूं कि Jack खली दिखने में evil है उसे यहां फसाया जा रहा है and obviously इन सब के पीछे इलेनॉर कहां थै फिर ये वाला shot मुझे बहुत ही जादा सही लगा यहां पे New York battle के लिए original Six of Ingers को tribute दिया गया है और हाँ यह वही location है जहां आपने ये sequence देखा था यहां भी sadly Clint का नाम सबसे नीचे है यह जो shot है वो again No Way Home से connect हो जाता है आप यहां Hawkeye को तो देखी सकते हो obviously Kate उसको अपना role model मांगती है तो उसके room में हर जगा Hawkeye के photos है ही लेकिन ध्यान देने वाली बात है यह Fox इस Fox का drawing यहां तो है लेकिन साथ ही ऐसा ही Fox No Way Home के trailer में भी दिखा था आपने Doctor Strange के हाथ में Coffee mug पर इस Fox को देखा होगा अब हर जगा Fox को दिखाने का क्या correction है guess कर पाना मुश्किल है लेकिन अगर हम लोग थोड़ा overthinking करें तो हो सकता है कि यह बस represent करता हो कि डिजिनी ने Fox को खरीद लिया है और वो Fox के characters को use कर सकते हैं मतलब X-Men को तो हाँ यह शायद बस X-Men का hint है वैसे आप चाहो तो आप यह Doctor Strange वाले Coffee mug को अपने लिए भी order कर सकते हो को message देता है कि वो Maya से मिलना चाहता है लेकिन अकेले वहीं जहां Ronin ने उसके पिता को मारा था अब यह जो पूरा sequence है वो बहुत ही जादा interesting है सबसे पहले तो हमें इस car dealership का नाम दिखता है जो कि है fat man auto sales and हम लोग सब जानते है कि fat man कौन है then यहां Clint Maya को reveal करता है कि वही Ronin है और उस रात किसी ने उसे tip दिया था जिसमें भी उसे tip किया था वो Maya के boss के लिए काम करता है and his boss wanted his father dead Maya को शक्त होता है लेकिन फिर भी वो Clint को मानने की कोशिश करती है but somehow Kate उसको बचा लेती है और दोनों वहां से निकल जाते है अब detail में इस पूरे sequence पहें तो सबसे पहले obviously Maya का boss उसका uncle है और वो कोई और नहीं बलकि Kingpin है और यहां से अगर हम लोग comics के पन्नों को पलटें तो पता चलता है कि वहां भी Maya Lopez के father को Kingpin नहीं मरवाया था और ब्लेम Daredevil पे डाल दिया था और जब उसे ये बात का पता चला था तो वो Kingpin के against हो गई थी तो हाँ वही same storyline यहां देखने को मिल रहा है इसके बारे में detail में मैंने पिछले breakdown में भी बात की थी तो हाँ इस sequence के बाद Maya को शक्त हो गया इवन काजी पे भी ऐसा लग रहा है कि Kingpin ने काजी को बोला था टिप देने को जिससे की Ronin वहाँ पहुचा और सब को मारा तो हाँ काजी भी involved है और यही से मुझे लगता है कि going forward Maya Lopez खुद Ronin का title लेगी अभी नहीं तो आने वाले अपने Eco की series में कॉमिक्स में भी ऐसा ही हुआ था जहां Maya ने एक स्टोरी लैन के लिए Ronin का title लिया था and in the end हम देखते हैं कि major reveal होता है Clint, Grills and Kate खा रहे होते हैं और तभी यलिना Kate को message करती है कि उसे किसी और ने नहीं बलकि एलेनॉर ने hire किया है और फिर मिलता हमें Money Shot जो कि No Way Home के leak trailer के जैसा था हम यहाँ देखते हैं Daredevil के Kingpin का return लास्ट हमने इस character को Netflix के Daredevil के series में देखा था जहां वो arrest हो गया था बढ़ हां अभी ये confirm नहीं है कि क्या ये लोग वही storyline follow करेंगे क्योंकि भाई MCU में अब multiverse है तो हर characters के multiple variants है पर हाँ ये अच्छा है कि Vincent D. Onofree वही ये role play कर रहे हैं वहीं Eleanor पे वापस आएं तो इस character का भी major connection हो जाता है पूरे के पूरे MCU से Seems Valentina Eleanor के लिए काम करती है और Eleanor Kingpin के लिए तो इफ आपको Winter Soldier याद होगा तो वहाँ से John Walker भी indirectly Kingpin से involved हो जाता है अगर comics की बात करें तो वहाँ Eleanor ने अपना death fake किया था और लेटर रिवीर हुआ था कि वो Madam Mask के लिए काम कर रही थी तो वैसा ही कुछ हमें यहाँ भी देखने को मिल रहा है इस character के plot को guess करें तो Eleanor ने Clint को बोला था कि वो इस case को भूल जाए जिस पे उसने मना कर दिया था लेटर उसने Kingpin को call किया उसी एपिसोड में और Kingpin ने Valentina का contact Eleanor को दिया और Valentina ने Clint को हटवाने के लिए ये Eleanor को गलत info देकर भेज दिया अभी तो ऐसा ही लग रहा है और हाँ फिर से ending में जो Hawkeye का logo था फिर इस उसमें minor change हुआ जहां उसका background अगर आप ध्यान से देखोगे तो वहाँ आप Kingpin का shadow देख सकते हो जो कि पहले किसी भी एपिसोड में नहीं दिखाये गया था overall बोलू दो यार ये बहुत ही सही एपिसोड था जो कि next एपिसोड के लिए excitement बढ़ा देती है obviously आगे बहुत कुछ होने वाला है और सच में समझ नहीं आ रहा है कि एक एपिसोड में ये लोग इतना सब कुछ कैसे दिखाएंगे सब कुछ का conclusion कैसे होगा obviously Kingpin की story यहां से start होने वाली है तो उसका conclusion नहीं होने वाला फिर भी आपको ये एपिसोड कैसा लगा comment जरूर करना and hopes हो कि आपको मेरा breakdown पसंद आया होगा if हाँ तो वीडियो like करना share करना and obviously know where home का review, ending explained, post के date explained ये सारे वीडियो आने वाले हैं तो उसके लिए subscribe कर लेना doctor octopus की comic book origin जानने के लिए उपर वाली वीडियो देखें and पिछले एपिसोड का breakdown देखने के लिए नीचे वाली मैं जल्दी और नए वीडियो लेकर आऊंगा till then be desi, be nerd